Hello students, welcome to Real Concept. आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं वेक्टर का सेवेंथ पार्ट, और ये स्टूडेंट्स आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ अब हम देखने वाले हैं दूसरा पॉइंट, और वो दूसरा पॉइंट क्या था हमारा, वो था हमारा क्रॉस प्रोडक्ट। सॉरी, क्या था? क्रॉस प्रोडक्ट। ठीक, अब हम देखने वाले हैं क्रॉस प्रोडक्ट। अब ये क्रॉस प्रोडक्ट क्या होता है स्टूडेंट्स, अगर हम इसके डेफिनेशन की बात करें तो मैथमेटिकल डेफिनेशन हमें पता है क्या होने वाला है। ये वे हो गया vector A cross vector B is equal to mod of vector A into mod of vector B into sine, sine theta into, अब देखना स्टूडेंट्स, यहाँ एक एन कैप होता है और एन कैप मैंने बताया था क्या होता है, एक यूनिट वेक्टर होगा जो कि आपका क्या बताएगा, एक डायरेक्शन बताएगा स्टूडेंट्स। डायरेक्शन देखो, मैग्नीट्यूड इसीलिए हमेशा वहाँ पर क्या होता है, यूनिट वेक्टर में मैग्नीट्यूड जो होता है हमेशा एक होता है, क्योंकि वो हमेशा ज़्यादा रिफर, रिफर किया जाता है हमेशा ये बताने के लिए कि उसका डायरेक्शन क्या है बेसिकली, क्योंकि एक का कोई मतलब नहीं रह जाता फिर वहाँ पे, इसीलिए वहाँ यूनिट वेक्टर नाम होता है। ठीक है, चलो, तो इसीलिए यूनिट वेक्टर का यूज़ होता है, समझ रहे हो। तो अब हम क्या देखने वाले हैं स्टूडेंट्स, जैसे कि हमने बताया था कि ये वाला पोर्शन, यानी कि यहाँ तक का पोर्शन केवल ए बी साइन थीटा, ये वाला पोर्शन क्या होगा हमारा, मैग्नीट्यूड, क्या है, मैग्नीट्यूड। ठीक, और लेकिन ये वाला पोर्शन, ये हमारा क्या है, डायरेक्शन। डायरेक्शन ध्यान से देखना, आपने फिजिक्स तो पढ़ा होगा, अगर फिजिक्स नहीं पढ़े हो तो समझ लेना कि इसमें थोड़ी सी गड़बड़ी होने वाली है आपके साथ। नहीं हो, अगर नहीं पढ़ा है तो कोई दिक्कत नहीं, मैं बताऊंगा कैसे पढ़ना है। ठीक है, किस तरीके से आप उसमें मैथमेटिक्स, जब ये सारे ऑपरेशंस देखते हो ना, सब लोग घबरा जाते हैं, अरे सर ये क्या हो गया, हमें तो समझ में नहीं आया। कोई बात नहीं स्टूडेंट्स, हम हैं, टेंशन नहीं लेने का। ठीक है, तो आ जाओ, ये डायरेक्शन कैसे फाइंड आउट करना था ये हमें, हमें बताना है। ठीक है, अब क्या है ये ए क्रॉस बी और ये हो गया ए बी साइन थीटा। अब इसको अगर हम ग्राफ में देखें, अगर मान लो बात करें तो एक हो गया हमारे पास सरफेस का एक वेक्टर। ठीक है, ये पहली बात तो ये वाला वेक्टर जब भी हम निकालते हैं ये पर्टिकुलर सरफेस पे निकालते हैं। ठीक है, और सरफेस पे मान लो कोई थीटा एंगल के साथ हम क्या करने वाले हैं, थीटा एंगल के साथ हमारा कोई ए बी वेक्टर रखा हुआ है। ठीक है, A B vector theta angle के साथ रखा हुआ है। लेकिन अब जब हमें जब इसमें जो निकालना है ए क्रॉस बी, यानी कि vector A क्रॉस वेक्टर बी अगर हम निकालना है तो क्या करना पड़ेगा स्टूडेंट्स, वेक्टर पे उंगली रखो, यहाँ जी चारों उंगली रखो वेक्टर पे ऐसे, ठीक है। फिर उसके बाद ये बी की तरफ घुमाओ, बी की तरफ घुमाओगे, बी की तरफ जब घुमाओगे तो अंगूठा देख रहे हो, ये, ये थंब, थंब देख रहे हो ना, ये बाहर की साइड में जा रहा है। तो जब ये बाहर की साइड में जा रहा है तो हम इसमें क्या करेंगे स्टूडेंट्स, इसमें हम बाहर की साइड में एक निकाल देंगे क्या, क्या vector A dot vector B, मतलब क्रॉस वेक्टर बी। और यही स्टूडेंट्स होता है क्या हमारा एन कैप, यही होता है हमारा डायरेक्शन, ठीक है, समझ में आया? बिल्कुल यही है। अगर सुनो पहले ध्यान से कि क्या करना है, अगर ए से बी, यानी कि ध्यान से देखना है, अगर हम ए से बी की तरफ जा रहे हैं, यानी कि ये हो गया ए, पहले अगर ए लिखा तो ए पे अंगुली डालो, ठीक है। अगर हम यही जगह vector B cross vector A लिख देते तो क्या होता, तो क्या होता, तो हम पहले, हम पहले किस पे रखते, हम पहले रखते इस वाले पे, यानी कि हम किस पे रखते, अगर मान लो इस, ये तो उल्टा पड़ गया, हालाँकि चलो इस तरीके से हम बताते हैं। अगर ये, अगर मान लो ये यहाँ पर नहीं, चलो इधर, ये हो गया हमारा vector B cross vector A, इधर देखना ध्यान से। अगर हम इसे क्या करते हैं, अगर हम एक सरफेस पे ये हो जाता है हमारा वेक्टर बी और ये हो जाता है हमारा वेक्टर ए, ठीक, और इनके बीच में जो एंगल है वो भी थीटा है, ठीक है। तो हम अब इसमें क्या करेंगे स्टूडेंट्स, इसमें क्या करेंगे, इसमें क्या करेंगे, वेक्टर से बी से ए की तरफ जा रहे हैं ना, तो ये भी ऊपर जाएगा, लेकिन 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 ये पहले है ना, चलो इसको अगर हम इस तरीके से कहें, चलो इसी में हम दिखाते हैं, इसमें क्या, इस पे उंगली रखो, ठीक, इस पे उंगली रखो बी से ए की तरफ, यानी उल्टा कर रहे हैं ना, डायरेक्शन उल्टा कर रहे हैं, डायरेक्शन उल्टा कर रहे हैं, ठीक। अब डायरेक्शन उल्टा कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि ये जो थंब है वो अंदर की साइड में जाने वाला है, अंदर, अंदर की साइड जाने वाला है। और जब अंदर की साइड जाने वाला है तो हमें पता है स्टूडेंट्स कि अंदर की साइड में हमारा जो एंगल बनेगा वो भी 90 डिग्री बनेगा, यहाँ से भी। और ये देखो, ये ध्यान से देखना, ये वाला भी 90 डिग्री है और ये वाला भी 90 डिग्री है, मतलब ये दोनों से ये 90 डिग्री ले रहा है और ये भी दोनों से 90 डिग्री ले रहा है, ठीक है, यहाँ से भी यहाँ से भी दोनों जगह से 90 डिग्री ले रहा है। समझ रहे हैं आप? बिल्कुल ये इसी तरीके से कैलकुलेट किया जाता है स्टूडेंट्स। ये तो डायरेक्शन हो गया, ये ज़्यादा कचड़ा हो गया इसमें। चलो एक तरीके से हम शॉर्ट अगर बात करें तो ये हो गया हमारा, ध्यान से देखना, ये हो गया वेक्टर ए, ठीक, और ये हो गया हमारा वेक्टर बी, ठीक। पहले बेसिक समझो, बेसिक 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 इंपॉर्टेंट है आपके लिए। क्या करना है ध्यान से देखना, इधर देखो, मैं बता रहा हूँ बढ़िया से। चलो ये हो गया हमारा, ये हो गया हमारा क्या, ये हो गया वेक्टर ए, ठीक। अब ये हो गया आ, ये वाला, ये वाला हो गया हमारा वेक्टर बी, ठीक है स्टूडेंट, ध्यान से देख रहे हो ना, ये हो गया वेक्टर ए और ये हो गया वेक्टर बी, ठीक। अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे क्या, अब हम करेंगे ए से बी की तरफ, ए से बी की तरफ जाने वाले, ए से बी की तरफ जाने वाले, ये हो गया हमारा क्या, ऊपर, यानी थंब ऊपर जा रहा है, तो इसका मतलब है कि हमारा जो डायरेक्शन होगा वो होगा ऊपर की तरफ, ठीक। ये हो गया हमारा डायरेक्शन, ठीक। आपको समझ में आ रहा है पूरी तरीके से। इसका भी डायरेक्शन क्या करने वाले हैं, इसका भी डायरेक्शन जाएगा ऊपर, ठीक। ये हो गया ए क्रॉस बी, समझ में आ गया, यही होता है आपका डायरेक्शन, ठीक। और इसका जो मैग्नीट्यूड होगा, जैसे कि मैंने यहाँ देखो, ये यहाँ से कितना बड़ा होगा, ये इतना बड़ा होगा कि इसे कह सकें ए बी साइन थीटा, ये निकालता है हमारा मैग्नीट्यूड, ठीक है। ये हमारा क्या निकालता है, मैग्नीट्यूड। अब देखो, अब देखो, अब देखो, अब देखो, ध्यान से देखना। अब हम चल रहे हैं माइनस में, किसमें चल रहे हैं, माइनस में। कैसे, देखो मैग्नीट्यूड तो हमेशा सेम आएगा, अगर यहाँ से यहाँ तक की थीटा वही है इसलिए मैग्नीट्यूड सेम आएगा, ठीक है। ये मैग्नीट्यूड सेम आएगा क्योंकि थीटा सेम है, ठीक। अब ये भी जाएगा तो कहाँ जाएगा, नीचे की साइड में जाएगा। अब वो कैसे जाएगा मैं दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखना। ये हो गया ए और ये हो गया हमारा बी। सिक्स फिंगर होने का फ़ायदा है, बढ़िया समझा सकते हैं, ठीक। ये हो गया हमारा, ये इसमें फंसा दो और ये इसमें फंसा दो, ठीक हो गया। ध्यान से देख रहे हैं ना, ये एक सरफेस है स्टूडेंट्स, ये एक सरफेस है, ये एक सरफेस है। सरफेस पे हमेशा हर एक चीज़ की जा रही है, ये भी एक दूसरे के सरफेस पे आ रहे हैं, ठीक है। अब इसमें मैंने कहा था ना 90 डिग्री क्या होने वाला है, ध्यान से देखना बस। ये एक सरफेस पे है, ठीक ठीक। अब क्या करने वाले हैं, अब हम करने वाले हैं कि अब बी से ए की तरफ जाने वाले हैं। कहाँ से, बी से ए की तरफ जाने वाले। बी पे रखो उंगली, जाओ नीचे, बिल्कुल ये इधर से इधर, यानी कि ये नीचे जा रहा है, इधर जा रहा है। हमेशा ये इस, इसे कहते हैं राइट हैंड सिस्टम, इसे कहते हैं राइट हैंड सिस्टम। ये ऐसे, ठीक। अब ये जाएगा नीचे, नीचे नीचे की ओर जाएगा तो ये जाएगा डायरेक्ट ऐसे, इस तरीके से। देख रहे हो स्टूडेंट्स, ये इस तरीके से जाएगा। तो इस तरीके से जाएगा तो हमने बताया था कि यहाँ से अगर इस तरीके से जाएगा तो भी ये बनेगा ए, सॉरी ये ए नहीं, ये बनेगा vector B cross vector A, ठीक, बिल्कुल, क्योंकि अब इसका डायरेक्शन बन जाता है ये, समझ रहे हो। और अब यहाँ मैग्नीट्यूड की बात करें तो मैग्नीट्यूड भी स्टूडेंट्स वही होगा, ये वाला, सेम होगा मैग्नीट्यूड हमेशा, यहाँ से यहाँ तक की बात कर रहे हैं, ये मैग्नीट्यूड हमेशा सेम होगा स्टूडेंट, लेकिन डायरेक्शन चेंज होने की वजह से इसको हम लोग वेक्टर कहते हैं। नहीं तो ध्यान से देखो कि हम लोग जब अपना स्केलर प्रोडक्ट कर रहे थे तो वहाँ पर केवल मैग्नीट्यूड की बात हो रही थी, वहाँ पर जो हमारा वैल्यू आ रहा था, जो रिजल्ट आ रहा था, वो क्या था, हमारा रिजल्ट क्या था, वो था हमारा स्केलर, वो था मैग्नीट्यूड फेज में आ रहा था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर एंगल भी बताया जा रहा है, यहाँ पर एंगल भी बताया जा रहा है, यही तो बात है, इसीलिए ये वेक्टर और स्केलर में डिफरेंस क्यों है, यही है, ठीक है, बेसिक डिफरेंस यही है स्टूडेंट्स। आई थिंक समझ में आ गया होगा आपको। तो चलो अब इसे हम क्या कहते हैं, पहली बात तो ये जो इसको एक, एक सिस्टम से हम जान गए, जिसे, जिसका नाम क्या था हमारा, ये था हमारा पहला सिस्टम क्या था, वो था राइट हैंड थंब रूल, ये तो हो गया, ठीक। इसे ही हम और क्या कहते हैं, इसे कहते हैं right hand, right hand system, ठीक, सिस्टम। और इसी को दूसरा नाम क्या है स्टूडेंट्स, अब दूसरा नाम याद रखना, मतलब राइट हैंड सिस्टम या राइट हैंड थंब रूल कह दो, ठीक है। लेकिन इसका तीसरा नाम क्या है स्टूडेंट्स, इसका तीसरा नाम है कर्ल रूल, ठीक ठीक। और उसके बाद इसका और चौथा नाम क्या है, इसी का चौथा नाम क्या है स्टूडेंट्स, इसे ही कहते हैं grip rule. Grip rule, grip मतलब पकड़ना, ग्रिप मतलब पकड़ना, मतलब पकड़ना, मतलब पकड़ लिए ना, तो यही तो ग्रिप हुआ। जब ग्रिप यही हुआ तो हमें पता है कि सर एक ही डायरेक्शन में घुमा रहे हैं, एक ही डायरेक्शन में ऊपर जा रहा है, एक ही डायरेक्शन में घुमा रहे हैं, हमारी उंगली उसी डायरेक्शन में घूम सकती है जिधर हम घुमा पाएंगे, ठीक है। तो ऐसे जाएगी, तो डायरेक्शन बता रहा है ना थंब, बिल्कुल इस थंब का बहुत रूल है, बहुत अच्छा रूल है। ये हो गया ग्रिप, ग्रिप रूल, इसी को कहते हैं कर्ल रूल, इसी को कहते हैं राइट हैंड थंब रूल। ये आपके आने वाले इलेक्ट्रिकल वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं ये सब के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि अभी आगे आओगे पढ़ोगे तो मशीन पढ़ने पड़ेगा, और मशीन एक ऐसी एक ऐसी सब्जेक्ट है, वो समझ लो एक तरीके से पूरा ग्रंथ है, और उसमें इसका यूज़ बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा है। मोटर पढ़ोगे उसमें इसका रूल है, ठीक है, जनरेटर पढ़ोगे उसमें इसका रूल है, आप मतलब मशीन का हर एक पोर्शन में यही रूल पड़ता है, ठीक है, ज़्यादातर। चलो अब फ्लेमिंग रूल भी आता है, फ्लेमिंग रूल भी इसी पे वो होता है, ठीक है, इस पे भी फ्लेमिंग रूल भी अप्लाई हो जाता है। लेकिन अब दूसरे रूल की हम बात करते हैं। दूसरा रूल हमारा जो अभी तक आप लोग पढ़ चुके होंगे वो है हमारा स्क्रू रूल। स्क्रू जानते हो? स्क्रू हमें पता है, स्क्रू हमें पता है कि ये इधर घुमाएँगे, लेफ्ट साइड में घुमाएँगे तो क्या होने वाला है, ये ऊपर खुलेगा। मतलब क्या करेंगे, अगर मान लो कहीं कोई स्क्रू अगर लगी हुई है, ठीक है, कोई स्क्रू अगर लगी है, ठीक है, कोई स्क्रू लगी है, अगर इसको लेफ्ट हैंड साइड में घुमाएँगे तो ये धीरे धीरे ऊपर आएगा, राइट। तो और फिर उसका राइट हैंड, राइट हैंड में घुमाएँगे, अगर राइट हैंड घुमाएँगे तो क्या क्या जाएगा, नीचे जाएगा, और लेफ्ट हैंड में घुमाएँगे यानी कि इस तरफ घुमाएँगे तो ऊपर जाएगा, ठीक है, और ऐसे घुमाएँगे तो नीचे जाएगा, ठीक। तो यही ये डिफरेंस है स्टूडेंट्स, यही यहाँ पर और भी सेकंड रूल क्या लगता है, वो होता है स्क्रू रूल, ठीक, स्क्रू रूल, ये दूसरा, ये दूसरा हो गया। अब ढक्कन रूल की बात करें, ढक्कन, अरे आई मीन जो हमारा वही स्क्रू रूल पे बेस्ड होता है ढक्कन, जानते हो ना, अगर किसी चीज़ का ढक्कन, कोई डब्बा हुआ ना, उसका ढक्कन भी खोलो, फॉर एग्जांपल अगर ये हमारे पास सैनिटाइज़र है, ठीक, सैनिटाइज़र है ना, इसका अगर हम खोले तो लेफ्ट हैंड साइड में घूम, खुल के घूमेगा, ठीक, अगर अगर इसको बंद करें तो राइट हैंड साइड में बंद होगा, राइट। ध्यान से देखना, ये हो गया, ये हो गया, बस समझ में आ गया। तो यही होता है, ये है, ये होता है स्क्रू रूल, ठीक है। तो अब हमें समझ में आ गया कि सर ये क्या है बेसिकली, ठीक। अब ये क्रॉस प्रोडक्ट समझ में आ गया आपको पूरी तरीके से। चलो जब समझ में आ गया तो स्टूडेंट्स अब क्या करने वाले हैं हम लोग, अब हम लोग सीखने वाले हैं क्या, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या, अब इसकी प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज देखने वाले हैं स्टूडेंट्स, प्रॉपर्टीज जिस पे आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे, कैसे करना है ध्यान से देखना, कैसे करना है हमें पता है स्टूडेंट्स, कैसे करना है ध्यान से देखना, बस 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 ध्यान से देख लेना क्या है, प्रॉपर्टीज ऑफ क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक। चलो properties of cross product, properties of cross product की अगर हम बात करें तो पहला प्रोडक्ट, पहला जो प्रॉपर्टी है वो क्या कहता है, वो ये कहता है स्टूडेंट्स कि अगर किसी चीज, किसी वेक्टर ए एंड बी को अगर हम मल्टीप्लाई कर दिए, ठीक, अगर किसी ए और बी को अगर हम मल्टीप्लाई कर दिए, अगर इसी को उल्टा मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि क्रॉस बी मतलब बी क्रॉस ए, अगर उल्टा मल्टीप्लाई करते हैं तो ये बराबर नहीं होंगे, कभी नहीं। उसमें क्या हो रहा था, बराबर हो रहे थे, ठीक। अब इसको क्या करना है, इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं स्टूडेंट्स, इसको क्या लिख सकते हैं, अगर हम किसी चीज़ को क्या लिखते हैं, मैग्नीट्यूड तो बराबर हो जाएंगे, यहाँ मैग्नीट्यूड तो बराबर हो जाएगा, बट इसमें डायरेक्शन नहीं सेम होंगे, इसी वजह से ये माइनस में जाए, मतलब ये बराबर नहीं होगा। अब बराबर कौन से केसेस में होगा, क्योंकि अब यहाँ पर हम अगर लगा दें कि माइनस बी क्रॉस ए, तो ये हो जाता हमारा क्या, ये हो जाता है कॉम्यूटेटिव, ठीक है। मतलब यहाँ इसे कहेंगे कि इट इज़ नॉट कॉम्यूटेटिव, मतलब अगर हमारा ये उल्टा मल्टीप्लाई करने के बा-, के बाद भी अगर बराबर नहीं आता है तो इसे कहते हैं हम नॉट कॉम्यूटेटिव, ठीक, समझ में आ रहा है। मतलब ये कॉम्यूटेटिव नहीं है, पहली बात, ये एकदम बेसिक थी। चलो अगर हम सेकेंड की बात करें, किसकी बात करें, सेकेंड प्रॉपर्टी। सेकेंड प्रॉपर्टी हमारी क्या कहती है, सेकेंड प्रॉपर्टी ये कहती है ये एसोसिएटिव या मतलब, ए, सॉरी एसोसिएटिव नहीं, एसोसिएटिव बाद में देखेंगे, लेकिन पहले हम क्या देखेंगे, पहले देखेंगे ये पैरेलल, अगर किसी दो पैरेलल वेक्टर को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं या उसके, उसके बीच में पैरेलल में क्या होता है, को-, कोलिनियर भी कहते हैं और पैरेलल भी कहते हैं, और कोलिनियर और पैरेलल में कोई डिफरेंस तो खास होता नहीं है, ठीक है, लेकिन उनके बीच में हमेशा डिग्री, डिग्री का डिफरेंस होता है, एक होता है जीरो डिग्री और एक होता है वन एट्टी डिग्री। क्यों? अगर हम डायरेक्शन सेम रखते हैं, सारे डायरेक्शन सेम रखते हैं तो zero theta equal to zero degree, लेकिन अगर डायरेक्शन हम अपोजिट रखेंगे, हाल-, हालांकि पैरेलल तो दोनों हुए ना, और जब पैरेलल हुए तो ये हो गया वन एट्टी डिग्री, राइट। अब ये पॉइंट हम देखने वाले हैं स्टूडेंट्स, अगर हम ये पॉइंट की बात करें तो इस पॉइंट पे क्या होने वाला है, ध्यान से देखना। अब ये पैरेलल रखे थे थीटा इक्वल टू जीरो, अब ये किस में आने वाला है, अगर ये एक दूसरे के पैरेलल हैं, ठीक, यानी कोलिनियर हैं, तो इनका वैल्यू क्या आने वाला है, अगर ये एक दूसरे के पैरेलल हैं तो इनका वैल्यू जीरो आने वाला है, जस्ट अपोजिट। अगर हम लिख देते हैं इसे, कहते हैं if the vectors A and B are collinear, collinear या फिर पैरेलल, ठीक, पैरेलल, पैरेलल। अब इनके बीच में सीधे हम क्या लिखते हैं, theta is equal to zero और वन एट्टी, ठीक, जहां थीटा, मतलब थीटा जीरो भी हो सकता है, वन एट्टी डिग्री भी हो सकता है, ठीक है। अब ये दोनों डिग्री जब होंगे then, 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 then vector A cross vector B is equal to A B sine theta, और हमें पता है कि A B sine zero value, ठीक, या फिर और A B, A B sine one eighty degree, हमें पता है इन दोनों का वैल्यू जीरो होता है, इन दोनों का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है, तो सीधे सीधे हम नहीं लिख देंगे कि vector A cross vector B is equal to zero, क्यों नहीं लिख सकते? बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि इन दोनों का वैल्यू क्या होने वाला है, जीरो। अब जब जीरो वैल्यू है तो जीरो वैल्यू का हमें पता है क्या, क्या होगा, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दोगे जीरो में, क्या होने वाला है, जीरो जीरो जीरो। और उसमें क्या होता था, उसमें ये वैल्यू एक आता था, ठीक, एक वैल्यू आता था, लेकिन यहाँ पर उल्टा हो रहा है, जस्ट अपोजिट। हमेशा याद रखना कि कोई भी चीज़ अगर जैसे स्केलर में कोई चीज़ अगर सीधी हो रही है तो गारंटीड है कि वेक्टर में उल्टी होगी, समझ रहे हो? अगर एक सीधा हो रहा है तो एक उल्टा जरूर होगा, ये गारंटीड है, ठीक है, मतलब जस्ट अपोजिट उनका वैल्यू होगा, ठीक है। तो हम दो प्रॉपर्टीज देख लिए हैं, अब देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है इसकी, हमेशा याद रखना, ठीक। और इस पे बेस्ड क्वेश्चंस बनते हैं स्टूडेंट्स, बहुत ही ज़्यादा बनते हैं, समझ लो। अगर ऐसे क्वेश्चंस आप, अब मैंने बता दिया था कैसे क्वेश्चन सॉल्व करना है, बस, तो बस ऐसे ही पूछेगा स्टूडेंट्स। अगर पैरेलल हैं तो इनके मैग्नीट्यूड के बारे में बताओ, मतलब मैग्नीट्यूड दो वेक्टर दे देगा, दो वेक्टर दे देगा, दो वेक्टर में कहेगा कि क्रॉस ए क्रॉस बी, हाँ मान लो कोई इज इक्वल टू जीरो, इसमें इस, इस फार्मूले पे आपको क्या करना है, कोई दो वेक्टर दे देगा, दो वेक्टर को रखो, उसके बाद फिर क्या करना है, वैल्यू फाइंड आउट करो, कोई लैम्डा होगा या फिर कोई पी होगा, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी उसमें से एक टर्म निकाल के कह देगा, उसको कोएफिशिएंट बना देगा, वो लैम्डा को कोई बना देगा, पी को, तो कोएफिशिएंट निकाल दे फिर, बस पाँच नंबर आंसर, समझ गए। इस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है हमारी, नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या कहती है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारी ये कहती है स्टूडेंट्स, ये कहती है कि अगर वेक्टर प्रोडक्ट अगर हमारा क्या हो जाए, स्क्वायर ऑफ वेक्टर, अगर मतलब किसी का स्क्वायर, मतलब फॉर एग्जांपल जैसे देखो, आ, तीसरा वाला, सॉरी क्वेश्चन क्यों लिख रहे हैं, तीसरा प्रॉपर्टी क्या है हमारा, अगर इसमें क्या लिख रहा है, इसमें लिख रहा है if, if vector product, vector product square, square of a vector product, square of vector product, vector product is equal to, is equal to क्या कह रहा है, इज इक्वल टू जीरो, जीरो। कैसे, कैसे, कैसे? अब ये कह रहा है कि सर अगर हम किसी, किसी वेक्टर ए, ठीक, क्रॉस वेक्टर ए, इनका वैल्यू लें, हमें पता है कि इनके बीच में जो वैल्यू होगा वो होगा ज़ीरो। कैसे होगा, वही अभी भी जो दूसरा देखा था, ठीक है। तो बस इनके इनके बीच में क्या हो जाएगा, vector A mod of vector A into mod of vector A, ठीक, इंटू साइन थीटा, और साइन थीटा का वैल्यू हमें पता है, ये क्या हो जाएगा, ये साइन अगर यहाँ थीटा का वैल्यू हमें पता है ज़ीरो हो जाएगा, और ज़ीरो का वैल्यू पता है हमें ज़ीरो होगा, तो इसका वैल्यू डायरेक्ट ज़ीरो नहीं होगा, बस वही है, ठीक।
तो हमेशा याद याद रखना। और इसी वजह से, इसी वजह से, इसी वजह से स्टूडेंट्स, इसी वजह से, इसी वजह से, इसी वजह से क्या एक्स वाई एंड जेड, अगर मान लो यहाँ पर क्या है आई कैप और ये हो गया हमारा जे कैप और ये हो गया हमारा के कैप, इनके इनके के बीच में बात करें आई, आई मतलब इसका क्या, अगर इसी में मल्टीप्लाई कर दें, ध्यान से देखना बस, ये अगर हम I cap into I cap, ठीक, इनका मैग्नीट्यूड है और इनका क्या है, ये एक तरीके से डायरेक्शन के बेसिस पे बात करते हैं, इनमें क्या करेगा one into one, one into zero, क्योंकि हमें क्या साइन थीटा, थीटा कितना है ज़ीरो है, अगर हमें इसी के ऊपर एक और आई लगा दे और इसी के ऊपर एक और जे लगा दे, इसी के ऊपर और एक के लगा दे, तो बताओ इनके बीच में ये पैरेलल है ना, के डैश मतलब ये जो के, अगर मान लो ये के है, ठीक है, और के में के का फिर से वो कर दो, ठीक है, अगर इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तो इनके बीच में थीटा तो ज़ीरो हो गया ना, और जब थीटा ज़ीरो हो गया तो हमें पता है कि theta sine theta is equal to क्या होगा, ज़ीरो होगा, और जब ज़ीरो होगा तो हमें पता है सीधे सीधे क्या ये ज़ीरो नहीं आ जाएंगे, तो डायरेक्टली हम इसको एक एक लाइन में ऐसे नहीं कह सकते जो अभी हम लोग देखे थे, कह सकते हैं कि का स्क्वायर, ठीक है, is equal to J cap का square is equal to K cap का square is equal to zero. ये वेक्टर प्रोडक्ट में क्या होता है कि ये ज़ीरो हो जाता है, लेकिन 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 स्केलर प्रोडक्ट में, स्केलर प्रोडक्ट यानी डॉट प्रोडक्ट में, डॉट प्रोडक्ट में प्रॉपर्टी क्या कहती है, I square is equal to J square is equal to K square is equal to one, one होगा उसमें, बस ये डिफरेंस है स्टूडेंट्स, इसीलिए स्केलर और वेक्टर में बहुत डिफरेंस दिखाया जाता है। चलो ये तो हो गया हमारा तीसरा वाला, अब चौथे की बात करते हैं। क्या है चौथा हमारा, हमारा जो चौथा, मज़ा आ रहा है कि नहीं ये बताओ पहले, मज़ा आ रहा है तो पढ़ो, खूब मन लगा के पढ़ो, ठीक, मन लगा के पढ़ोगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा, ठीक, क्योंकि मैं मन लगा के बताता हूँ हर एक चीज़, कोई छोटी छोटी भी चीज़ हो वो भी मन लगा के बताता हूँ। अब चौथे की बात करते हैं। चौथी प्रॉपर्टी क्या है हमारी, चौथी प्रॉपर्टी कहती है अगर परपेंडिकुलर, हाँ चौथी प्रॉपर्टी वही है, अगर परपेंडिकुलर कर दिया जाए, यानी कि ये अगर कोई दो वेक्टर हो वो परपेंडिकुलर हो जाए तो उनका वैल्यू क्या होगा, if, if vectors, vectors A and vectors B, ठीक है, vector B are perpendicular, perpendicular to each other, ठीक, अगर परपेंडिकुलर ईच अदर हैं तो क्या होगा, theta is equal to 90 degree, right. अब theta is equal to 90 degree हमें पता है, then Vector A cross vector B is equal to क्या हो जाएगा, ये हो गया ए बी, ठीक है, sine theta into N cap, right. इसको क्या लिख सकते हैं, A B sine 90 degree into N cap, right. और हमें पता है कि sine 90 degree is equal to 1, हमें ये पता है। और जब ये पता है तो हमें ये भी पता है कि sir vector A cross vector B is equal to, अगर इसका वैल्यू हमें 1 मिल जाता है तो ये क्या हो जाएगा, A B into N cap. ये है स्टूडेंट्स, ये बात है, देख रहे हो, ये बात है। अब जब हमें ये बात मिल गई है कि ये हो सकता है तो सिमिलरली क्या कहेंगे, सिमिलरली अब उसमें आई आई का स्क्वायर कर, मतलब आई का स्क्वायर कर रहे थे, जे का स्क्वायर कर रहे थे, के का स्क्वायर कर रहे थे, वहां पर वैल्यू क्या आ रहा था, जीरो आ रहा था। लेकिन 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 यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर स्टूडेंट्स, यहां पर I into J, I cap into J cap, in J cap into K cap, K cap into I cap is equal to, sorry, is equal to 1। यहाँ I J, J K and K K, K I cap. अगर जस्ट अपोजिट कर दिए स्टूडेंट्स, जस्ट अपोजिट कर दिए, इसके लिए एक फार्मूला है स्टूडेंट्स, याद रखना हमेशा। अगर ध्यान से देखना, अ, यहाँ पर एक काम करते हैं, पहला, हाँ पहला ये करते हैं, सेकंड, सेकंड करता है क्या, सेकंड ये कहता है कि अगर इसको जस्ट अपोजिट कर दिए, फॉर एग्जांपल अगर मान लो हम कह दिए कि अपोजिट चल दिए, पहले देखो ये पहला वाला हम बता रहे हैं, पहला वाला नोटिस करना बस, ये हो गया हमारा क्या आई, ठीक, और ये हो गया हमारा जे, और ये हो गया हमारा के, ठीक। अगर हम आई से जे की तरफ चल रहे हैं और जे से के की तरफ चल रहे हैं और के से आई की तरफ चल रहे हैं, तो इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आएगा, हमेशा हमेशा पॉजिटिव आएगा। आई से जे मल्टीप्लाई करोगे, आई से जे मल्टीप्लाई करोगे, इन दोनों का वैल्यू क्या आ जाएगा, इन दोनों का प्रोडक्ट क्या आएगा, एक आएगा। जे के यानी जे से के को एक आएगा, के से आई को करोगे तो एक आएगा। लेकिन आप सेकंड देखना, सेकंड देखना, सेकंड, सेकंड देखना ध्यान से, सेकंड क्या कह रहा है, सेकंड इधर दिखाते हैं, सेकंड क्या कह रहा है, अगर यहीं पर आई कैप है, ठीक है, और सॉरी मतलब यहाँ पर जे कैप है, ठीक है, यहाँ पर आई कैप और यहाँ पर के कैप, अगर जस्ट अपोजिट चल दिए इस तरफ, इस तरफ और इस तरफ, अगर स्टूडेंट्स आई से के, के से जे और जे से आई के चले तो इसका वैल्यू हमेशा निगेटिव आएगा, इसका वैल्यू हमेशा निगेटिव आएगा। जैसे कि मैंने बताया अभी अभी, क्या करेंगे, क्या करेंगे, आई से के, चलो जस्ट अपोजिट करते हैं इसका, I cap into K cap, ये क्या क्रॉस प्रोडक्ट है, बिल्कुल, I cap K cap is equal to K cap J cap, ठीक है, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, J cap into I cap is equal to what, minus one, ठीक। ओ sorry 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 sorry, इसका वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आएगा, इसका निगेटिव आएगा, लेकिन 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 ये वैल्यू थोड़ा गड़बड़ हो गया, यहाँ पर क्या आएगा ध्यान से देखिए, अगर आई के है तो यहाँ क्या आएगा जानते हो, आई के का, अ, मतलब आई और जे का मल्टीप्लाई करोगे तो के वैल्यू आएगा, क्या आएगा, ये आ गया के, ठीक। और उसके बाद कॉमा, कॉमा अगर जे के है, जे इंटू के है तो ये आ जाएगा आई कैप, ठीक। फिर उसके बाद यहाँ पर क्या आ जाएगा, अगर के कैप है इंटू आई कैप है इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा, आई और के है हमें पता चल गया जे आ गया। चलो second one, second one, second one just opposite करो स्टूडेंट्स, क्या करोगे, इसका जस्ट अपोजिट करो, J into I cap is equal to क्या हो जाएगा, माइनस के आ जाएगा, यहाँ क्या आ जाएगा, K cap into J cap, J cap is equal to minus I, ठीक, comma I cap into K cap is equal to minus J cap, ठीक। तो ये दो वैल्यू हो गए स्टूडेंट्स आपके, ठीक है। तो अब ये हो गए हमारी सारी प्रॉपर्टी, और इसको याद करने का सबसे बढ़िया तरीका ये है, ठीक है, ये दोनों हमेशा याद रखना, क्योंकि अगर हम आई से जे गए, मतलब एंटी क्लॉकवाइज गए, क्या एंटी क्लॉकवाइज गए तो ये क्या होगा, पॉजिटिव होगा। जैसे कि मैंने एंगल को बताया था, राइट, एंगल को जैसे बताया था, एंगल को क्या करते हैं हम लोग, ये गया और क्लॉकवाइज हो गया, जैसे क्लॉकवाइज हो गया, इसको क्या कहेंगे, ये हो गया हमारा निगेटिव। हमने बताया था ना कि हम लोग जब भी एंगल मेजर करते हैं, अगर एंगल इधर जाएँगे, इधर जाएँगे तो पॉजिटिव थीटा आएगा, लेकिन अगर इधर गए, मान लो इधर से अगर मान लो इधर गए तो ये थीटा हम लेते हैं ना, इधर जाते हैं, इधर जाते हैं तो माइनस थीटा लेते हैं हमेशा। तो इसी बेसिस पे है ये, समझ रहे हो। तो सेम वैसे ही याद करना है, जैसे एंटी क्लॉकवाइज गए तो पॉजिटिव बनेगा, और हमेशा जब भी क्लॉकवाइज गए तो यहाँ क्या बनेगा, minus A minus I minus K, ठीक। तो ये हो गई आपकी प्रॉपर्टी स्टूडेंट्स। आई होप आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। तो मेरे ख्याल से तो अब आप जब आपको समझ में आ गया होगा तो अब बस एक काम करना है, ये सारी प्रॉपर्टी हो गई आपकी ख़त्म। तो अब हम करते हैं, अब एक दूसरे से अलविदा करते हैं और फिर नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। हालांकि अब एक कॉन्सेप्ट साथ में देखेंगे ही, इसके बाद हाँ कॉन्सेप्ट देखेंगे और उसके बाद बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस करेंगे, जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं वेक्टर प्रोडक्ट से, फिर उसके बाद ट्रिपल प्रोडक्ट पे जाएंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much and take care.